चाइबासा शहर में जलापूर्ती की जाने वाली मेंन पाइपलाइन के फट जाने से पूरे शहर में जलापूर्ती ठप हो गई है एक दर्जन से ज़ादा वाट में पानी का सप्लाइन नहीं हो पा रहा है यहां तक की डीसी, एसपी, आवा, सहीद, तमाम अधिकारी, कॉल्मियों, रिहाईशी और स्लम एरिया में भी जलापूर्ती बाधित हो गई है में पाइप फटे से लाखों गैलन शुर्दे पेजल सरकों पर वहकिया इसके लिए बिजली विभाग के समवेदक और कर्मियों की लापरवाही सामने आई है अनलोक में बिजली विभाग के समवेदक ने जैसे ही अंडरग्राउंड केबल बिछाने का काम शुरू किया उसके जैसी भी मशीन से जमीन खोते समय में पाइप फट गई अन्डरग्राउंड केबलिंग करने के दौरान ये दूसरी खटना है जब में पाइप लाइन फटी है दरसल बिजली और पिजली विभाग के बीच ये तैह हुआ है कि केबलिंग के लिए 8 फिट गटे खोदे जाएंगे लेकिन ये बहुत पुराना पाइप लाइन है इसका प्रॉपर लूप से मैप जो है वो प्लग नहीं है लेकिन इसके बावजी दोनों विभाग के जब लोग रहेंगे और केबलिंग का काम होते रहेगा तो कहीं पाइप लाइन आएगा तो ये तो बता देगा ना वो मिशीन भी बता देगा कि आगे कोई हिंडरस है वो पत्थर है ये पाइप लाइन है तो वहां पर खुडाई करके देख ले अगर पाइप लाइन है तो इनके पास तो मिशीन है ये लीचे से उसको और ज्यादा डेफ्ट करके नीचे से निकाल दे के बिल को लिकिन वह किया गया है यहां पर तो लापरवाही तो नजर आ रही है लेकिने लोगों को यहां पर इस चीज के लिए बोला गया कि तुरत चालू करे और ऐसा भविस्व में नहीं हो इस चीज को सुने